नमस्कार, मैं नीजू स्वागत करता हूं सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, चटपटी और मजेदार बातें हमेशा करता हूं। कैमरामैन जूम कीजिए इधर Akhilesh Kashyap, और काफी दिनों के बाद और हमारे सुपरस्टार चुप हैं। कई सारे सवाल, लेकिन पहले चैनल पर स्वागत करते हैं। स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है भोजपुरी गॉसिप हमारे निजी भैया, आपसे बहुत दिन के बाद हम लोग मिले हैं। बहुत बहुत बढ़िया है, मस्त।
कैसे हैं? सबसे पहले सवाल, हमारे खेसारी भैया जी बड़े शांत, 16 तारीख से कुछ कोई अपडेट नहीं, कोई कंट्रोवर्सी नहीं, कोई मसाला नहीं, आखिरकार ऐसा क्या आप लोगों ने किया कि khesari lal yadav जी चुप हैं?
दुकानदारी आपका बंद होने वाला है क्या? ऐसे बोल रहे हैं?
सच्चाई है, एकदम मानना पड़ रहा है।
मानना पड़ रहा है ना, अब इसी को आदत बनाना पड़ेगा सबको, अब आदत बनाना पड़ेगा आप लोगों को, क्योंकि अब ऐसा कुछ भोजपुरी में मेरे उम्मीद से तो कुछ नहीं होने वाला है।
हम एक्सेप्ट करते हैं कि हैं? हम्म,
शांति बड़ी सुकून से, इतना हमको लग रहा है कि जब हम आदि शक्ति में थे तो इतना बढ़िया बढ़िया गाना लिखते थे जो अभी गाने लिख रहे हैं, क्योंकि माइंड एकदम शांत है और सिर्फ गाने पे सोच रहे हैं हम लोग, और बड़ी तगड़ा तगड़ा गाना बनौले बनी जा, तो वो ऐसा लग रहा है कि हाँ ये सब गाने बना दिए और बन गया तो हाँ ये मार्केट में बजेगा, अब कोई नहीं रोकेगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
और शांति से माइंड शांत है और सुकून से जी रहे हैं, हंस बोल रहे हैं सब लोग एक दूसरे के साथ, बहुत अच्छा लग रहा है। बस यही।
मुझे लग रहा है कि 2000 पहले से जब लॉकडाउन लगा, उसके पहले का जो माहौल हुआ करता था कि 15 दिन में 20 दिन में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ करता था या फिल्में मुहूर्त हुआ करता था, उसी टाइम सुपरस्टार से बातें हो पाती थी या फिल्म के सेट पे। अब कोई विवाद, ये जो, जो कंट्रोवर्सी जो होते हैं ना, हर 24 घंटे में एक नया कंट्रोवर्सी होता था, वो पूरी तरीके से खा-, खत्म हो चुका है। तो क्या लग रहा है यही आगे कंटिन्यू करें?
देखिए, ये अपने थोड़े से फ़ायदे के लिए कोई भी यूट्यूबर हो या किसी के सपोर्टर हो, अपना कायदा नहीं बिगाड़ना है। और हम दोनों भाइयों में, दोनों भाइयों में बड़ी प्रेम है और उसको हम लोग चाहते हैं कि आजीवन ऐसे ही दिखता रहे।
हम्म,
अब हिम्मत नहीं है किसी से लड़ने की, झगड़ने की, कितना दिन की ज़िंदगी है।
हम्म,
एक तो ऐसे ही कितना कष्ट चलत रहता, कौन कौन बीमारी आवत रहता, कब के उलट जाए।
हम्म, हम्म,
जितना दिन जीवन है, कब आ, हमारे बड़े भाइयों में से कौन चुनाव लड़ जाएगा, कौन जीत जाएगा, कौन राजनीति में आ जाएगा, कौन जानता है।
हम्म,
तो जितना दिन है हम लोग अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं और अच्छा अच्छा पब्लिक को गाना बना के दे रहे हैं, पब्लिक एंजॉय करे बस।
हम्म। इंजॉय कर रहे हैं, लेकिन सवाल थोड़ा डिफरेंट, डिफरेंट इसलिए भी है क्योंकि 3 दिन पहले कंट्रोवर्सी, ये कंट्रोवर्सी नहीं कहेंगे, एक, अ, मैटर है, ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन जीएमजी का विवाद, और इसमें जो उसके ऑनर है राजकुमार जी, मीडिया को बाइट भी देते हैं और कहते हैं कि आदिशक्ति के जो ऑनर हैं मनोज जी, उनके साथ उन्होंने उनके साथ कुछ घटना किया है, किडनैपिंग करने की, अपहरण करने की कोशिश किया गया है और इसको लेकर, अ, एयरपोर्ट पे उन्हें गिरफ्तार भी किया गया है। क्या आपका भी जीएमजी से कहीं ना कहीं कनेक्शन रहा है, कंट्रोवर्सी रहा है? आप इस मुद्दे को कैसे देखते हैं? क्या ये वाकई में मुद्दा है? क्या थोड़ा समझाने की कोशिश करेंगे या फिर आपको पता हो तो?
देखिए, मैं एक आपको बात बताता हूँ कि ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन वो एक डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है और आप लोग को पता भी होगा कि दो साल पहले जो घटनाएं हम लोगों के साथ घटी, हर चीज़ का और राजकुमार सर के साथ जो भी हुआ इसका मैं निंदा करता हूँ कि देखिए हर चीज़ का लड़ाई झगड़ा संविधान नहीं है और उसका सॉल्यूशन लड़ाई झगड़ा नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
मान लीजिए आपसे हमें प्रॉब्लम है या हमारा और आपका हिसाब किताब गड़बड़ चल रहा है, तो उसके लिए या तो हम हमारे नज़दीकियों से मिलेंगे या आप उनके नज़दीकियों से मिलेंगे और इसमें हम लोग बैठ के जो सॉल्यूशन निकालेंगे।
हम्म। हम्म।
और अगर इससे नहीं मामला फिट बैठता है तो फिर हम कोर्ट जाते हैं।
हम्म। हम्म।
मार झगड़ा करना और किसी भी व्यक्ति पे हाथ उठाना ये कहीं से सही नहीं है। और मनोज बाबा भी हमारे बड़े भाई हैं, उनको भी मैं बहुत मानता हूँ, लेकिन ये जो चीज़ें हुई ये उनको नहीं करना चाहिए था, इसकी मैं निंदा करता हूँ।
हम्म।
और अगर ऐसा करना होता तो मुझे लगता है कि ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन और खेसारी भैया के विवाद में सबसे ज़्यादा अगर किसी का लॉस हुआ है तो Akhilesh Kashyap का हुआ था, khesari lal yadav का हुआ है, जिसके चालीस चालीस गाने बंद हो गए हमारे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो वो लड़ाइयाँ हम लोगों की जो थी वो कागजी लड़ाई है, तो वो हमारा कोर्ट फैसला करेगा।
हम्म।
वो हम कोर्ट गए, अपना हम केस लड़े, उसमें कोर्ट ने जो फैसला निकाला, जो सॉल्यूशन बना, हम लोग फिर से राजकुमार जी से बातचीत हुई।
हम्म। जी।
हम लोग ऐसे तो मेरी कभी हम सब की किसी की भी बातचीत उनसे बंद नहीं हुई थी, लेकिन मामला बिगड़ गया था, गर्मा गर्मी वाली बातें होते रहती थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन आ, ऐसा नहीं था कि कभी खेसारी भैया ने, ने उनको अपशब्द बोला हो या हमसे अपशब्द बुलाया हो, या हमने कभी, हम लोगों ने कभी, सबका पा उतना पावर है कि किसी को कोई भी, आज एक रिक्शा चलाने वाले, ठेला चलाने वाले इंसान का भी एक अपना वजूद है, वो भी किसी को मार सकता है, ऐसा नहीं है जब वो अपने आप पे आ जाए तो।
हम्म। हम्म।
तो हर चीज़ का लड़ाई झगड़ा समाधान नहीं है और इसको मेरे हिसाब से बैठ के इसको सॉर्ट आउट करना ही सबसे बड़ी चीज़ थी। क्योंकि आदिशक्ति कंपनी और मुझे लगता है कि उसके एक लाख सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर थे तब मैं आया था वहाँ पे, और तब से मैं काम करता हूँ।
हम्म।
और आज मैं जब छोड़ा था आदिशक्ति कंपनी तो उस टाइम मुझे लगता है कि बारह या तेरह मिलियन सब्सक्राइबर थे उसके। तो इतनी बड़ी भोजपुरी की कंपनी और उसके मालिक होने के नाते मेरे हिसाब से उनमें ये शोभा नहीं दिया और ना देता है कि ये इन सब चीज़ों का वो बढ़ावा दे या ऐसी हरकतें करें जिससे पब्लिक को बुरा लगे। देखिए लड़ाई झगड़ा सब कुछ होते रहता है, जीवन मरण यही सत्य है।
हम्म।
तो इसमें हमारा कहने का मतलब ये है, अगर मान लीजिए हमारा कोई ले ही लिया तो हम क्या करेंगे, जीवन है, स्ट्रगल करेंगे।
हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए वो आपका चैनल नहीं दे रहे थे या आपका हिसाब था पैसे रुपये का, तो जीनो जीवन है, फिर मेहनत करेंगे हम। देखिए हमारा एक फंडा ये है कि मेहनती लोग कभी भी हार नहीं मानते हैं, और मैं हमेशा हारने वाले में से नहीं हूँ।
हम्म। जी।
अगर मेरा, मैं जीरो से हमेशा चालू हुआ हूँ और हमेशा जाके सौ तक जाता हूँ। अगर फिर से मुझे जीरो से कोई बोले तो मैं फिर से सौ तक जाऊँगा, ऐसा नहीं है।
हम्म।
मेहनती है, हमें लिखने आता है, मुझे मेहनत करने आता है। मेरा कोई, अगर हम जिंदा रहे या हम सुरक्षित रहे, हम बढ़िया रहे, हम खुश रहे, तो फिर से हम सब कुछ सही कर सकते हैं।
जी।
लेकिन अब मान लीजिए मार झगड़ा हुआ, आप अरेस्ट हो गए, आप जेल चले गए, तो फिर ये चीज़ें अब कौन देखेगा?
हम्म।
थोड़ी सी आपकी नादानी आपको इतनी मुसीबत में डाल दी। और मुझे लगता है कि कहने के लिए दुनिया थी आपके साथ, सब लोग बोलते थे कि मैं हूँ मैं हूँ, आज आपके साथ देखिए कौन है।
हम्म। हम्म।
हाँ, आज मुझे लग रहा है कि सबसे ज़्यादा तकलीफ किसी को होती होगी तो आपके अपने लोगों को ही होती होगी, जो आपके अपने थे और रियल में आपके अपने थे।
हम्म।
आपके लिए आज भी उनके लिए हमारे दिल से कभी जगह कम नहीं हुई है। ऐसा लगता है कि इस उंगली पे भी मारिएगा तो उतना ही चोट लगेगा, उस पे भी मारिएगा तो उतना ही चोट लगेगा। तो एक समझदार व्यक्ति को शालीनता का परिचय देना चाहिए।
हम्म।
इस टाइप का किसी के बहकावे में, चढ़ावे में आके ऐसा कदम ना उठाना चाहिए जिससे आपको प्रॉब्लम हो जाए। अभी तो सिर्फ आप प्रॉब्लम में हैं और ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
सबको मिलजुल के भोजपुरी में काम करना है। ऐसे अगर होगा तो आगे वाले प्रोड्यूसर, आगे वाले जो कंपनियां होगी, ये सब भोजपुरी की स्थितियां देखेगी तो हमें कोई उस टाइप का फाइनेंस नहीं करेगा, हम सबको उस टाइप का कोई प्रोजेक्ट नहीं करा पाएगा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए ध्यान में रखना है और अपना काम करना है।
ऐसा नहीं लग रहा है कि जैसे जीएमजी से आपका भी विवाद रहा, गाने काफ़ी सारे ब्लॉक रहे, ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है एक साल तक आपका कंपनी बहुत नुकसान में रहा, खेसारी जी को भी काफ़ी सारा प्रॉब्लम हुआ, लेकिन फाइनली जब हम पिछली बार इंटरव्यू किए राजकुमार जी का, तो उन्होंने साफ सवाल मैंने किया था कि आपके साथ रिश्ता कैसा है, तो उन्होंने खुल के बोला कि आप पूछ लीजिए उन्हीं से, तो मुझे लग रहा है सारा मैटर सॉर्ट आउट हुआ, गाना खुल गए। तो फिर इस तरीके से आदि शक्ति को भी बैठ के मुझे लग रहा है कि ऑन टेबल जब आप उस चीज़ से निकले, khesari lal yadav भी निकले, जब दो चीज़ें निकल चुके हैं, तो मुझे नहीं लग रहा था कि एक टेबल पे बैठ के आप कोई भी उसका एक अगुआ बन के कंप्लीट कराता उस चीज़ को।
हम्म। देखिए, मैं मैं तो मैं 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 जहाँ जितना मैं राजकुमार जी को जानता हूँ, वो एक समझदार व्यक्ति है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि वो ज़िद्दी भी हैं और समझदार भी हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
उनसे मुझे भरोसा है। हम बोले भी थे, उनसे भी बोले थे कि एक बार भैया हम लोग बैठ के आदि शक्ति का सब कुछ ख़त्म करवा दीजिए ना, बड़ी परेशान है वो।
हम्म।
तो बोले बहुत जल्दी इसका भी निदान, क्योंकि हम कभी भी उस व्यक्ति से मिले हैं या बात करते हैं तो हम सोचते हैं कि भैया सब लोग खुश रहें।
हम्म।
हम हमारा कहने का मतलब यही है कि सब लोग खुश रहें, लेकिन वो कागज़ का प्रॉब्लम था, पैसे रुपये का प्रॉब्लम है कि इतना पैसा दिए हैं, इतना पैसा रिकूप हुआ है, इतना नहीं गया।
हम्म।
तो किसी का पैसा पैसा था, उनका भी प्रॉब्लम पैसा का था, इधर भी इनको पैसे की ज़रूरत थी। हमको लगता है कि कुछ कुछ अब अंदरूनी बातें क्या थी उतना तो हम कभी इंटरनली नहीं गए, क्योंकि किसी के पर्सनल जीवन पे अब हम नहीं पूछते हैं किसी से कि कितना पैसा दिए हैं, कितना लिए हैं, क्योंकि हम अपने में खुश रहते हैं।
हम्म।
और हमारे साथ उनका रिलेशन बहुत बढ़िया है। हम लोग जब भी हमसे वो बात करते हैं तो हम लोग हंसी मजाक वाला ही बात करते हैं। वो हमें बोलते हैं कि मतलब कॉमेडी आदमी है, तो हम हम सोचते हैं कि सबको हंसाते बुलवाते रहे, तो हमसे तो सही है।
हम्म।
लेकिन ये भी सही हो जाता है क्योंकि सब लोग आपके ही लोग वहाँ भी काम कर रहे हैं, सब लोग सब जगह काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है भोजपुरी अगर उनके यहाँ काम कर रही है, भोजपुरी के सारे लोग कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप भोजपुरी से बाहर थे। उसमें तो आप तो हमारे सबसे, अगर आज Akhilesh Kashyap इस कुर्सी पे बैठा है तो उसका योगदान मनोज मिश्रा जी और khesari lal yadav को हम हमेशा देते हैं, क्योंकि मनोज बाबा ने मुझे उस टाइम वहाँ से उठा के लाया जब मुझे अ, मेरे बक्सर शहर के ही सिंगर नहीं जानते थे।
हम्म। हम्म।
तब से वो आदमी ने मुझे इतना सपोर्ट किया और आज दुख दर्द में मैंने बहुत बार राजकुमार जी को बोला भी कि सर इसको देख के मुझे लग रहा है कि वो कष्ट में है, देख के इन सब चीज़ों को ख़त्म कीजिए। सब तो हम तो बोलते हैं, लेकिन अब देखिए भगवान करे कि बहुत जल्दी सब सॉर्ट आउट हो जाए और वो फिर से आए और हम सबके लिए बढ़िया बढ़िया गाना बनाए, हम लोग बैठ के सारे भाई एक साथ बात करें, क्योंकि साथ रहने वाले जब कष्ट में होते हैं तो दुख दर्द तो होता ही है।
क्या अपडेट है? मतलब एयरपोर्ट से गिरफ्तार होने के बाद अभी तक ऑफिशियली मीडिया में कोई जानकारी नहीं है कि इसके बाद क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। आपको कोई जानकारी है कि इसके बाद एयरपोर्ट के गिरफ्तार होने के बाद क्या हुआ है, उन्हें पुलिस ने क्या किया है, या फिर कुछ कोई जानकारी आपके पास है ऑफिशियल?
अब वो सब जानकारी है तो अब कैमरा पे क्या बताना है, बहुत जल्द सब कुछ सही हो जाएगा और सब लोग काम करेंगे।
हम्म।